हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल Stark Study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लेकर आप सभी के लिए Class 10th वालों के लिए यहाँ पे मैथ का गणित का एक और टॉपिक्स यहाँ पे चैप्टर दो चर वाले रैखिक समीकरण, ठीक है। इस चैप्टर से जितने भी अभी तक चैप्टर वाइज क्वेश्चन पूछे गए हैं आप लोगों के बोर्ड परीक्षा में प्रीवियस ईयर्स पेपर में, वो सारे क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। इसका दो से तीन पार्ट आने वाला है क्योंकि ये चैप्टर से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, ठीक है। हम लोग एक एक क्वेश्चंस करेंगे। अगर आप भी Class 10th के छात्र हैं और आने वाले बोर्ड परीक्षा में शामिल होना चाह रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह से हम लोग जैसे ही नया वीडियो कराऊंगा नेक्स्ट चैप्टर का आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा, ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर करना और सभी छात्र कमेंट करके जरूर बताना किस तरीके के और वीडियो देखना चाहते हो, ठीक है। और इस तरीके के अलावे काफ़ी सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट करना चाह रहे हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे, तो आप हमारे इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं। All subject study material visit Stark study dot com, Google पे लिखिए Stark Study डॉट कॉम जैसे लिखा हुआ है, ठीक है। आप गूगल पे लिखिए और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे डालूंगा, तो जाके आप लोग जरूर प्रैक्टिस सेट कीजिए। काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आज की इस क्लासेज में, देखते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के प्रश्न, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आप सभी के लिए। वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सभी सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। देखो यहाँ पे दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आप सभी के लिए, ठीक है। हम लोग समझते हुए चलेंगे एक एक क्वेश्चन को। यदि x बराबर a, y बराबर b और समीकरण यहाँ पे x माइनस वाई बराबर दो तथा x प्लस वाई बराबर चार के हल हो तो a और b का मान ज्ञात करें। मैं देखो x और y का मान निकालो या फिर a और b का मान निकालो, क्योंकि दोनों सेम ही है, क्योंकि x बराबर a है और y बराबर b है, है ना। तो x माइनस वाई बराबर टू, x प्लस वाई बराबर चार। तो अब निकालो भाई, x माइनस वाई बराबर दो है, ठीक है, और x प्लस वाई बराबर चार है। तो क्या करेंगे हम लोग, इसको घट जोड़ देंगे तो ये प्लस माइनस कट जाएगी आपस में, तो टू एक्स बराबर ये सिक्स हो जाएगा, तो एक्स बराबर थ्री हो जाएगी, है ना। एक्स बराबर थ्री आ गया तो एक्स का मान किसी भी समीकरण में दे डालो, तो माइनस वाई बराबर टू माइनस थ्री, तो वाई बराबर यहाँ पे एक, इसका मतलब एक्स का मान तीन और वाई का मान एक आ गया, ठीक है। काफ़ी सिंपल है दो चर वाले रैखिक समीकरण को समझना, और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से, जो आप सभी क्वेश्चन बना पाओगे आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर किसी में डाउट लगता है क्वेश्चन में तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना, ठीक है। के के किस मान के लिए समीकरण three x minus y minus पाँच बराबर जीरो तथा six x minus two y minus के बराबर जीरो का कोई हल नहीं हो। समझ में आ रही है ना, कोई हल नहीं होने के लिए क्या शर्त है बताओ समांतर होने के लिए? इसका मतलब समांतर है तो समांतर होने के लिए क्या शर्त है? समांतर होने के लिए शर्त ये है कि ए वन बटा ए टू बराबर होना चाहिए बी वन बटा बी टू के, होनी चाहिए ना, not equal to C one upon C two होनी चाहिए। हालांकि यहाँ तक जाएगा नहीं, आपको ये ए वन और बी वन में ही आपको निकालना है रिलेशन, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री बटा छः बराबर होनी चाहिए यहाँ पे माइनस वाई बटा माइनस टू। भाई देखो यहाँ पे कौन सा मान यहाँ पे सही है, ठीक है। और कोई हल नहीं होने के लिए ना, तो कोई हल नहीं होने के लिए यहाँ पे के यहाँ पे है ना, कोई हल नहीं होने के लिए के यहाँ पे है, इसका मतलब ये माइनस पाँच बटा है ना यहाँ पे माइनस के, तो ये माइनस माइनस चला गया, माइनस माइनस चला गया, तीन दूनी छः, एक बटा दो, एक बटा दो, कोई हल नहीं होने के लिए तो ये के का मान हम लोग को क्या रखना पड़ेगा, के का मान यहाँ पे दस जो है नोट इक्वल टू रखना पड़ेगा। भाई रखना पड़ेगा कि नहीं, के का मान अगर दस नहीं रखेंगे तभी तो ये कोई हल नहीं होगा, अगर रख देंगे तो भाई ये अनंत हल हो जाएगा। तो option number B is the right, के का मान नोट इक्वल टू दस रखेंगे, ठीक है। इस दोनों में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, आसानी से बन जाएंगे। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि युगपत समीकरण इनका निकाय क्या होगा, मतलब कौन सा हल है, तो निकाल दो ए वन बटा बी वन, ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू, सी वन बटा सी टू, तो ये दो बटा चार, तीन बटा छः बराबर पाँच बटा नौ। तो देखो ये भाई दो दूनी चार, तीन दूनी छः, ये पाँच बटा नौ नोट इक्वल टू, इसका मतलब ये क्या है, कितने हल है बताओ, ये हल है असंगत। असंगत को हम लोग कौन बोलते हैं, समांतर। समांतर को कौन बोलते हो, कोई हल नहीं हो। देखो अलग अलग नाम है इसलिए कन्फ्यूजन मत होना, याद रख लीजिएगा। असंगत हल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, समांतर रेखाएं। समांतर रेखाएं को ही हम लोग बोलते हैं कोई हल नहीं होने का शर्त, ठीक है। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विरोधी समीकरण युग में कितने हल होते हैं। विरोधी एक अविरोधी होता है, विरोधी की बात आए तो कोई हल नहीं, इसका मतलब ये समांतर होगा। विरोधी क्या होगा, समानांतर होगा। अविरोधी क्या होगा, असमांतर, मतलब अनंत हल वाला होगा, ठीक है, या फिर एक हल वाला। तो ये ऑप्शन नंबर ए, विरोधी समीकरण के युग में कितने हल होते हैं, कोई हल नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समीकरण युग्म एक्स प्लस टू वाई बराबर चार तथा टू एक्स प्लस वाई बराबर बारह का ग्राफीय निरूपण। भाई देखो इसका निकालो ए वन बटा ए टू, प्रतिच्छेदी रेखाएं में कितने हल होते हैं, एक हल होते हैं। अप्रतिच्छेदी रेखाएं में ये तो कुछ होगा ही नहीं भाई। समांतर रेखाएं में कोई हल नहीं है ना, कोई हल नहीं। और ये सॉरी समांतर रेखाएं में क्या होगा बताओ, हाँ कोई हल नहीं। और संगत रेखाएं में, संगत रेखाएं का मतलब समझ में आ रही है बात, एक ही रेखा पे है ना, एक ही रेखा पे दोनों रेखा आ गई है, तो इसमें अनंत हल होगा। क्या होगा, अनंत हल। तो समीकरण युग में देखो एक बट्टा दो, दो बट्टा एक, अरे वाह ये तो सभी अलग अलग है, इसका मतलब ये प्रतिच्छेदी रेखा है। क्या है, प्रतिच्छेदी रेखा है।
असंगत समीकरण के युग्म का हल, असंगत इसका मतलब समानांतर, असंगत का मतलब समानांतर, कोई हल नहीं संभव है। कितने हल? कोई हल संभव नहीं है भाई, समानांतर रेखाएं हैं। आश्रित, आश्रित समीकरण, भाई देखो आश्रित समीकरण को हम लोग अनंत हल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनंत हल बोलते हैं। कौन सा हल बोलते हैं हम लोग? अनंत हल बोलते हैं भाई। तो याद रखिएगा आश्रित समीकरण को अनगिनत हल। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो रैखिक समीकरण युग्म, भाई A one X plus B one Y plus C one, अरे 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 ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा B two not equal to C one बटा सी टू है तो आलेख होगा। इसका मतलब समझ में आ रहा है, ये हमको सिर्फ और सिर्फ यही बराबर है, इसका मतलब ये समानांतर है। क्या है? समानांतर। समानांतर का मतलब कोई हल नहीं, और कोई हल नहीं होने का मतलब समझ में आया ना भाई, कोई हल नहीं आया मतलब इसका विरोधी और समानांतर दोनों हो सकता है भाई। देखो आलेख अगर रेखाएं पूछता ना, देखो यहाँ पे समझने का कोशिश करो, आलेख पूछा गया तो विरोधी आलेख होगा भाई, ठीक है, या फिर समानांतर ही बोल सकते हो आप लोग। तो यहाँ पे ए और सी दोनों सही हो जाएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए पहले दिख रहा है तो आपको ऑप्शन नंबर ए में ही लगाना है, ठीक है, विरोधी में। नेक्स्ट को, हालांकि ए और सी दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रैखिक समीकरण का घात होगा, भाई एक रैखिक समीकरण का एक घात होगा। समीकरण x plus Y बराबर छः के कितने हल हो सकते हैं भाई? तो इसके कितने हल हो सकते हैं बता दो जल्दी से। इसके भाई अनंत हल हो सकते हैं, बताओ कैसे, बताओ ना कैसे। इसलिए क्योंकि इसमें दो वेरिएबल है, इसका मतलब दो चर वाला समीकरण है, और दो चर वाला समीकरण जैसे ही आता है तो उसमें कितने हल हो जाते हैं? अनंत हल हो जाते हैं। Option number C is the right. Next है कि एक रैखिक समीकरण जिसका कोई हल नहीं है भाई, कोई हल नहीं होने का मतलब समझ में आ रहा है ना बात, कोई हल नहीं होने का मतलब समझ आया ना बात, समानांतर, समानांतर का मतलब असंगत, असंगत, ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह का क्या हो जाएगा बी, असंगत समानांतर, समानांतर मतलब कोई हल नहीं। यदि दो चरों में एक रैखिक समीकरण टू एक्स प्लस थ्री, मुझे पता है आप लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे संगत असंगत आश्रित विरोधी अविरोधी, भाई देखो एक बार ना, एक बार नोट कर लो, ठीक है, और दिमाग में बैठा लो कि असंगत को समानांतर, संगत को प्रतिच्छेदी या फिर सं-, मतलब वो क्या बोलते हैं उसको, संपाती रेखाएं बोलते हैं। असंगत को क्या बोलते हैं? समानांतर, और संगत को प्रतिच्छेदी और संपाती रेखाएं, ठीक है।
और विरोधी को, विरोधी को क्या बोलते हैं? समानांतर, और अविरोधी को दोनों रेखाएं जो बच जाता है दोनों रेखाओं को बोलते हैं, ठीक है। आश्रित, आश्रित समीकरण हम लोग अनंत हल वाले को बोलते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे बारह नंबर, यदि दो चरों में एक रैखिक समीकरण two x plus three y बराबर माइनस सिक्स बराबर जीरो तो एक्स अक्ष तथा वाई एक्स अक्ष और वाई अक्ष को कहाँ कहाँ काटता है। इसका मतलब समझ आया, एक्स अक्ष, एक्स का मान और वाई का मान हम लोग क्या क्या रखेंगे भाई, यहाँ पे जीरो आ जाए तो वही आंसर हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर तीन और दो, अगर तीन दूनी छः, तीन दूनी छः माइनस छः बराबर जीरो, क्या होगा बताओ, तीन और यहाँ पे दो हो जाएंगे जो एक्स अक्ष और वाई अक्ष को काटते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कि युग्म समीकरण टू एक्स प्लस वाई बराबर छः, फोर एक्स माइनस टू बराबर, अरे अरे हल कोई हल नहीं, या फिर दो हल, या फिर दो हल, भाई दो हल कैसे हो जाएगा इसमें बताओ, दो हल का तो कोई बात ही नहीं है भाई, या तो कोई हल नहीं होगा, या फिर अद्वितीय हल होगा, या फिर अपरिमित, अपरिमित मतलब अनंत हल होगा। तो एक बट्टा चार, एक बट्टा माइनस दो बराबर छः बट्टा चार, ये देखो तो कौन सा हल है भाई, ये देखो तो ये कौन सा हल है यहाँ पे बताओ, कोई बराबर है क्या आपस में? कोई भी बराबर नहीं है। इसका मतलब क्या होगा बताओ, इसका मतलब अद्वितीय हल है। क्या है? अद्वितीय हल, ठीक है। Option number C is the right, प्रतिच्छेदी रेखा। दो चर वाले रैखिक समीकरण का व्यापक रूप A x plus B plus C बराबर zero, option number B is the right. पंद्रह है कि रैखिक समीकरणों के आश्रित युग्म को, भाई देखो आश्रित जैसे ही आता है ना, क्या लगाओगे बताओ? संगत। क्या लगाओगे? संगत, आश्रित संगत। नेक्स्ट है कि समीकरण निकाय five x plus two y बराबर जीरो और ए एक्स माइनस थ्री वाई बराबर जीरो के अनगिनत हल के लिए ए का मान अनगिनत हल जैसी बोल दिया जाए तो इसका मतलब <clears throat> ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर सी <coughs> सी वन बट्टा सी टू, माफ कीजिएगा बच्चा एक मिनट, बिल्कुल बिल्कुल क्या होता है ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू अब बराबर होता है सी वन बट्टा सी टू। ए वन के जगह पे पाँच बट्टा ए, बी वन के जगह पे दो बट्टा माइनस थ्री और सी बराबर कितना है जीरो बट्टा जीरो। अरे वाह, हमको यहाँ पे दो बट्टा माइनस तीन लाना है तो ए का मान हम लोग क्या रखेंगे, तो ए का मान निकालने के लिए हमको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो आपस में, तो टू ए बराबर माइनस पंद्रह, तो ए बराबर कितना माइनस पंद्रह बट्टा दो। Option number A is the right. ठीक है, काफ़ी सिंपल है भाई।
सत्रह, समीकरण निकाय एक्स प्लस वाई बराबर दो, टू एक्स प्लस ए वाई बराबर चार के अनगिनत, हम्म, अनगिनत हल होने के लिए ए का वैल्यू क्या होगा, यही ना है, तो ए के लिए क्या होगा यहाँ पे बताओ, option number B is the right. Next question, अद्वितीय हल वाला युगपत समी रैखिक समीकरण डैश कहलाता है। अद्वितीय हल वाला युगपत रैखिक समीकरण डैश कहलाता है। जैसी अद्वितीय आ गया भाई, अद्वितीय इसका मतलब बताओ अविरोधी, क्या बोलोगे, अविरोधी है ना, option number B is the right, अविरोधी। और अविरोधी को क्या बोलते हैं हम लोग, प्रतिच्छेदी। प्रतिच्छेदी को क्या बोलते हैं, एक हल, मतलब अद्वितीय हल। अद्वितीय हल मतलब केवल और केवल एक हल। के के किस मान के लिए समीकरण निकाय, के के किस मान के लिए समीकरण निकाय, के के किस मान के लिए समीकरण निकाय, हम्म, संपाती। संपाती का मतलब अनंत हल, अनंत हल होने मतलब सभी आपस में बराबर हो जाए, तो बराबर कर दो भाई, कर दो, चलो कर देते हैं, अरे कर देते हैं, कर देते हैं। देखने से लग रहा है के का मान चार होगा भाई <laughs> लग रहा है कि नहीं बताओ, लग ही रहा है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, दो चरों में रैखिक समीकरण युग्म का हल, हम्म, दो चरों में रैखिक समीकरण का हल एक बिंदु, क्या होगा, एक बिंदु। दो चर है लेकिन रैखिक समीकरण है भाई, तो एक बिंदु पर ही कटेगा। इक्कीस, व्यापक समीकरण का अद्वितीय हल के लिए क्या संबंध होता है, तो अद्वितीय हल होने के लिए संबंध होता है ए वन बटा A two not equal to B one बटा बी टू, भाई not equal to C one upon C two. देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है भाई। तो यहाँ पे इक्कीस का option number C is the right, क्या होता है, सी इज द राइट. ये चलेगा, ये नहीं भी रहेगा तो चलेगा, इसलिए option number C is the right. जहाँ भी देखोगे भाई ए वन बटा A two not equal to B one बटा बी टू, जैसे ही आए इसका मतलब समझ लेना वो क्या है, क्या है बताओ, अद्वितीय हल, इसका मतलब प्रतिच्छेदी रेखा है, प्रतिच्छेदी रेखा मतलब केवल एक हल, ठीक है। चलिए तो हम लोगों ने यहाँ पे कितने क्वेश्चंस किया भाई, हम लोगों ने कर लिए है यहाँ पे टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस, कितने, ट्वेंटी वन क्वेश्चंस। इसके आगे के हम लोग क्वेश्चन अगले वीडियोज में कवर करेंगे भाई, इसी चैप्टर के आगे के क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी सारी जानकारी मिला होगा। जानकारी मिला है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट जरूर करना, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक दिया गया है, तो जाके सभी प्रैक्टिस सेट जरूर करें। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियोज में इसी का पार्ट सेकेंड में, ठीक है।